मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 27 March 2021 का दिन Tula rashi वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले समय में Tula rashi वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के बारे में। दोस्तों, आने वाले समय से पहले यदि आपके शिक्षा के क्षेत्र में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट, आपके समय का साथ आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने व्यापार, अपने व्यवसाय के क्षेत्र में पैसों का निवेश करना चाहते हैं तो निवेश करने से पहले आपको अच्छी तरह से विचार करना चाहिए। सोच विचार करने के बाद ही आपको धन का निवेश करना चाहिए, क्योंकि आपके आर्थिक जीवन के लिए यह बहुत ज़्यादा जरूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके जीवन साथी का साथ, आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, जिसके कारण आपके वैवाहिक जीवन में कहीं कोई परेशानी नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके सेहत की बात करें, आपके स्वास्थ्य की बात करें तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है 9 यानी कि 9। आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून।
मित्रों, अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको गाय को गुड़ खिलाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें। दोस्तों, कमेंट करने के बाद इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।